दुनिया भर में बढ़ती महंगाई को काबू करने के लिए केंद्रीय बैंक जिस रफ्तार से ब्याज दरें बढ़ा रहे हैं, उसका असर बॉन्ड मार्केट पर पड़ रहा है। करीब 40 वर्षों में पहली बार global bond market bear zone में खिसक गया है। गवर्नमेंट और इनवेस्टमेंट ग्रेड कार्पोरेट बॉन्ड के लिए ब्लूमबर्ग का इंडेक्स 2021 के ऊपरी स्तर से करीब 20 फीसद टूट गया है। 1990 में इस इंडेक्स की शुरुआत हुई थी और तब से लेकर अब तक ये इंडेक्स में सबसे बड़ी गिरावट है। बॉन्ड मार्केट की मंदी सर दुनिया के लिए कैसा संकेत है? पहली बात तो बॉन्ड मार्केट का मंदी में खिसकना, कह रहे हैं कि जनरेशन में एक बार होने वाली घटना है, कितनी बड़ी घटना है और इसका असर क्या होगा?
हाँ, ये बात सही है और ये खबर कई सारे लोगों के लिए नहीं है, है। पूरी पीढ़ियों में, जनरेशन में पहली बार बॉन्ड मार्केट में मंदी आना इसलिए बड़ी खबर है कि पूरी एक पीढ़ी ने महंगी ब्याज दरें देखी ही नहीं। भारत पूर हम एक 2008 के पहले से भी पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में ब्याज दरें कम करने की होड़ चलती रही और जब तक ब्याज दरें कम होती रहती हैं बॉन्ड्स की कीमत बढ़ती रहती है और बॉन्ड बाजार हमेशा बुल फेज में बना रहता है। बॉन्ड बाजार में जैसे ही ब्याज दरें बढ़ना शुरू होती हैं, यानी जिन जिस पर बॉन्ड जारी करने वाले लोग कर्ज लेते हैं उसकी दरें बढ़ाते हैं तो बॉन्ड बाजार, बॉन्ड की कीमतें गिरती हैं और बॉन्ड बाजार में मंदी आती है। ये तो हुआ बॉन्ड बाजार में मंदी का रहस्य। और ये रहस्य इसलिए क्यों महत्वपूर्ण है क्योंकि दुनिया में अधिकतम बारोइंग स्टॉक मार्केट से ज्यादा बड़ा हिस्सा, खासतौर से सरकारों की बारोइंग का एक बड़ा हिस्सा, क्योंकि वो इक्विटी मार्केट में नहीं जा सकती, उनकी कंपनियां जा सकती, सरकार कोई बाजार में शेयर जारी नहीं कर सकती, उनके लिए सबसे बड़ा केंद्र उनकी उनके संसाधनों का स्रोत बॉन्ड बाजार है। करीब करीब 128 ट्रिलियन डॉलर का बॉन्ड बाजार है दुनिया में, में जिसमें जिसको हम एसएसए बॉन्ड्स कहते हैं, जिनको सॉवरेन और सब नेशनल बॉन्ड्स कहा जाता है, इनकी हिस्सेदारी अड़सठ फीसदी है। 87.5 ट्रिलियन डॉलर के बॉन्ड्स दुनिया में ट्रेड होते हैं जो सरकारों के बॉन्ड हैं या अंतर्राष्ट्रीय सरकारों के बॉन्ड हैं कि चाइना का बॉन्ड अमेरिका के मार्केट में ट्रेड हो रहा है या भारत के, की सरकार सरकारें अपने बॉन्ड या दुनिया की सरकारें दुनिया के अलग अलग देशों में अपने बॉन्ड जारी करती हैं। और करीब करीब पचास ट्रिलियन डॉलर का मार्केट शुभम कॉर्पोरेट बॉन्ड्स का है। उन्हीं को मिलाकर ब्लूमबर्ग का इंडेक्स हमें जानकारी देता है। अब यहाँ एक दिलचस्प परिस्थिति है और दिलचस्प परिस्थिति हमेशा इकोनॉमिक अर्थव्यवस्थाओं में और बाजार के संदर्भ में बड़ी महत्वपूर्ण होती है। जैसे जैसे बॉन्ड मार्केट में मंदी आ रही है, फिक्स्ड इनकम इन्वेस्टर्स ज्यादा निवेश कर रहे हैं, क्योंकि महंगाई से बचने के लिए बॉन्ड जैसे जैसे ब्याज दरें बढ़ रही हैं वैसे निवेशकों को ये जो सुरक्षित निवेश के के उपकरण हैं जो कि बॉन्ड हैं, जो पाँच साल दस साल के लिए के लिए इन्फ्लेशन से बेहतर ब्याज दर देने का वादा करते हैं कई बाजारों में, भारत में नहीं, वहां निवेश बढ़ना शुरू होता है। तो जब बॉन्ड बाजार मंदी में जाता है तो वो लोग जो शेयर बाजार में रिस्क नहीं लेना चाहते, जो अपनी बचतें लगाना चाहते हैं, उनके लिए इससे अच्छा कोई समय नहीं होता।
मौका नहीं।
तो ये मंदी का दूसरा चेहरा। पर मंदी का जो सब का जो एक दूसरा चेहरा है, जो उनके लिए सबसे ज़्यादा खतरनाक है जो इन बॉन्ड से बारोइंग करते हैं, उसमें कारपोरेट और सरकारें हैं, खासतौर से सरकारें हैं। तो यदि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में ब्याज दरें लगातार बढ़ती रहीं, जिसकी संभावना अभी कम से कम अगले छः महीने तक है, और बॉन्ड्स की और बॉन्ड मार्केट में मंदी बढ़ती रही, यानी सरकारों को ज़्यादा ब्याज देना पड़ा कर्ज उठाने के लिए, तो इसका असर हमें उनके बजटों पर नजर आएगा और अंततः उनके खर्च पर नजर आएगा जो वो खर्च करते हैं। तो अगर आप निवेशक की तरफ से इसको देख रहे हैं, अगर आप बॉन्ड मार्केट, अगर आप फिक्स्ड इनकम इन्वेस्टर के तौर पर इसे देख रहे हैं, तो इसे आप ऐसे समझिए कि इसे भारत में कर्ज महंगा होगा तो आपका डिपॉजिट भी, भी बेहतर रिटर्न लेकर आएगा। लेकिन अगर आप बारोअर के नज़रिए से देख रहे हैं, चाहे वो कॉर्पोरेट हो या सरकारें हों, अगर वो बाजार से कर्ज लेना चाहती तो उनके लिए ये मंदी घातक है। पर ये एक नया पहलू है जो हमें अंतर्राष्ट्रीय बाजार में दिख रहा है।